जय श्री राम। ये है fastrack की multifunction watch double three zero one Q M zero one. Q M जो है वो उन आर्टिकल्स के पीछे लगता है जो different and unique colours design किए जाते हैं, जैसे कि dark chocolate colour, blue colour या कोई अदर जो नया कलर लॉन्च होगा उसके साथ क्यू एम यूज़ किया जाएगा। फाइव फोर नाइन फाइव की प्राइस रेंज में मल्टीफंक्शन वॉच को लॉन्च किया गया। करते हैं हम इस वॉच की अनबॉक्सिंग, बने रहिएगा। बॉक्स को ओपन करते ही आपको वॉच की एक खूबसूरत लुक देखने को मिल जाती है। स्पोर्ट्स में इस वॉच को डिज़ाइन किया गया। इंटरनल डायल की लुक आप देखेंगे टोटली स्पोर्टी लुक में है। 43 एम एम का इसका केस साइज़ है। मैट एंड ग्लोसी कॉम्बिनेशन में आपको ये वॉच देखने को मिलती है। साइड क्राउन आपको डाउन पे यहाँ पे नियर अबाउट फाइव के अप्रॉक्सीमेट देखने को मिल जाता है, जो कि इसकी स्पोर्टी लुक को और भी बेहतरीन बना देता है। मिनरल ग्लास का इसमें इस्तेमाल किया गया, जिस पे स्क्रैचेस आपको मिलते तो हैं लेकिन बहुत ही लिमिटेड और बहुत ही रेयर स्क्रैचेस इस पे आते हैं। केस ओवरऑल आपको ग्लोसी फिनिश में देखने को मिल रहा है। चेन में आपको मैट एंड ग्लोसी का डबल कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ग्लोसी, फिर मैट, फिर ग्लोसी, फिर मैट, यहाँ पे मैट, यानी एकदम स्पोर्टी लुक में देखने को मिल जाती है। बोथ साइड से पुश लॉक का इस्तेमाल किया गया। लॉक के ऊपर भी आपको fastrack लिखा देखने को मिल जाता है। बैक पे ध्यान देंगे तो बैक आपको article number, unique code, Fastrack, Fastrack का logo, 50 metre water resistant and stainless steel back cover देखने को मिलता है। fastrack की जितनी भी watches आती हैं, चाहे अपर रेंज में हो चाहे लोअर रेंज में हो, आलमोस्ट सभी watches आपको क्रोम मटेरियल में देखने को मिलती हैं। वो हैवी लुक में डिज़ाइन की होती है, इसलिए उसे हैवी क्रोम मटेरियल का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। इंटरनल फीचर्स की अगर बात करें तो इन फीचर्स की जो सेटिंग्स वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले तो आपको बता दूं, ओवरऑल वॉच आपको चॉकलेट कलर में देखने को मिलती है। इंटरनल डायल हो, केस हो, चेन हो। इंटरनल डायल पे आपको यहाँ पे मैंने दिखाया था कि स्पोर्टी लुक में इसको डायल को डिज़ाइन किया गया और डायल में आपको एक टेक्सचर फॉर्मेट भी देखने को मिल जाता है, प्लेन फॉर्मेट भी है, और टेक्सचर फॉर्मेट आपको एक अलग से इसमें कारीगरी देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको इंटरनल मल्टी फीचर्स की सेटिंग भी देखने को मिलती है। जैसे कि यहाँ पे आप देखेंगे तो ये नीचे डेट फीचर है, डेट आपको डबल सेटिंग में देखने को मिल जाता है, वो भी आपको दिखा दूंगा। यहाँ ट्वेंटी फोर आवर सेटिंग्स है, यहाँ पे डे भी आपको डबल सेटिंग में देखने को मिलता है। ये देख सकते हो सैटरडे, संडे, मंडे, then यहाँ पे ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, वो बिल्कुल अलग दिया गया। इसके सेटिंग के लिए क्राउन दिया गया। क्राउन को आपने बाहर प्रॉपरली निकालेंगे तो जैसे जैसे इसकी मूवमेंट करेंगे तो आपको यहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर्स की नीडल की भी मूवमेंट देखने को मिल जाएगी। सेंटर पोर्शन से आपने डेट और डे फीचर्स को सेट करना है, वो भी देख लेते हैं। अब जैसे मैं डाउन स्लाइड करता हूँ, ये देखिए, तो यहाँ पे आपको डेट मूवमेंट होती दिखाई दे रही है। अब जैसे ही यहाँ थर्ट जो लास्ट डेट इसमें आ रही है फिफ्टीन है, फिफ्टीन के बाद जब सिक्सटीन आएगी तो सिक्सटीन के लिए आपको यहाँ मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ, फिफ्टीन के बाद आपको सिक्सटीन सेवनटीन जो भी देखने को मिल रही है वो ब्लैक कलर की नीडल्स होगी। थर्टी फर्स्ट तक यही देखने को मिलेगी। थर्टी फर्स्ट के बाद यहाँ से नीडल्स एक पे जो शिफ्ट होगी वो कॉपर कलर की डिज़ाइन होगी। अब सेम एज ए डे में अप स्लाइड करेंगे तो जो ब्लैक कलर की नीडल्स है वो ऊपर की तरफ आ गई है और वो थर्सडे, फ्राइडे, फ्राइडे के बाद जब सैटरडे आएगा तो कॉपर कलर की नीडल्स आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएगी। ये देखिए, बाकी जो नीडल्स का पोर्शन है वो जो इंटरनल ये डायल दिया गया टेक्सचर वाला उसके नीचे की तरफ चला जाता है। तो कस्टमर की कई बार क्यूरीज होती है कि इसकी डेट और डे कैसे चेकआउट करनी है, ऐसे कई आर्टिकल्स आते हैं, तो इस तरह से उसको आपने फाइंड आउट करना है। इस तरह से आपको पता चलेगा डे और डेट कैसे वर्क करती है। बात करें अगर वियर अप की, तो वियर अप के लिए आपको सबसे परफेक्ट है, आपका अगर हाथ हैवी है तो बहुत ही अच्छी लुक देगा, अगर आपका हाथ नॉर्मल है तो एक अच्छी लुक देखने को मिल जाएगी, लेकिन अगर आपका हाथ पतला है तो उस पर लुक थोड़ी सी एवरेज हो जाएगी, क्योंकि हाथ पतले हाथ पे ये बड़ा डायल अच्छी ग्रेस नहीं दे पाएगा, बिल्कुल पतला हाथ है तो, क्योंकि उसमें आपको चेन की कड़ी भी निकालनी पड़ेगी। चेन की जब कड़ी निकल जाएगी तो चेन की कड़ी का साइज़ आप जस्ट ये लास्ट वाले चार पॉइंट्स ही निकाल सकते हैं। वन साइड से और चार पॉइंट सेकंड साइड से। अगर ज़्यादा पतला हाथ है तो उस पर आपको थोड़ी सी लूज़ देखने को मिल जाएगी। उस अकॉर्डिंगली देखा जाए तो अच्छी नहीं है, लेकिन अगर आपका हाथ एवरेज है, एवरेज हाथ पे तो परफेक्ट एंड बड़ा हाथ है उस पर भी बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बेहतरीन लुक में देखने को मिलेगी। ये देख सकते हैं, मैंने वियर अप की हुई है तो कैसी लुक देखने को मिल रही है। टू इयर्स की इसकी मैकेनिकल वारंटी है, वन ईयर की इसकी कलर की वारंटी है। किसी भी टाइटन के स्टोर से इसे बाई कर सकते हैं। fastrack की जो watches होती है ये टाइटन के स्टोर से ही आपको अवेलेबल होती हैं। टाइटन ऑथोराइज पॉइंट से आप इसे बाई करेंगे तो आपको इसकी वारंटी में कोई इशू नहीं मिलेगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय श्री राम, जय भारत एंड वंदे मातरम।